भारतीय क्रिकेटर कौन कौन से ब्रांड के bat यूज करते हैं? विराट कोहली और शिखर धवन यूज करते हैं MRF genius grand addition, जिनका प्राइस 17,000 से 18,000 के बीच में है। महेंद्र सिंह धोनी स्मार्टन MSD bat को यूज करता है जो कि 7th version है और इसका प्राइस है 12,000 से 15,000 के बीच। और सुरेश रैना सनी गोल्ड को यूज करता है और साथ में KL Rahul Adidas Pellera bat को यूज करता है, जिनका प्राइस है अराउंड 20,000 रुपए। दोस्तों MRF तो है एक टायर बनाने वाले कंपनी और साथ में सीएट भी है टायर बनाने वाले कंपनी, जिसका bat रोहित शर्मा यूज करते हैं और अजिंक्य रहाणे भी यूज करते हैं। लेकिन वो लोग तो टायर बनाते हैं, वो लोग क्या bat बनाते हैं? कौन कौन सा ऐसा कंपनी है या फिर मशहूर ब्रांड है जो लोग bat बनाते हैं बहुत क्वालिटीफुल, सब बताऊंगा मैं। ये सब जानने के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ Sports Time Hindi पे, ताकि मैं आज आपको सब कुछ बता सकूं। पहले के दिनों में या फिर आप कह सकते हैं कुछ ऐसे ब्रांड है जो कि bat बनाने के लिए बहुत मशहूर था या फिर अभी भी मशहूर है, जो कि SS यानी सरीन Sports इंडस्ट्रीज, जो कि इंडिया की मेरठ बेस्ड एक कंपनी है जो इंडियन और इंटरनेशनल cricket प्लेयर के लिए bat बनाते हैं और मुरली विजय SS bat को यूज करके खेलते हैं। इसके बाद आते हैं SG cricket bat और ये भी मेरठ सिटी में ही बनता है और ये भी बहुत अच्छी कंपनी है। SG cricket bat से हार्दिक पांड्या खेलता है, चेतेश्वर पुजारा खेलते हैं, सुरेश रैना भी खेलते हैं। और पर साथ में आता है MRF bat. MRF का फुल फॉर्म क्या है? मद्रास रबर फैक्ट्री। सबसे पहले MRF जब bat सप्लाई करते थे सचिन तेंदुलकर को, तब MRF job work देते थे मेरठ या फिर हरियाणा बेस्ड जो सब छोटे मोटे bat बनाने कंपनी है उन लोगों को। जी हाँ, वहां से ही जॉब वर्क करके वही bat दिया जाता था सचिन तेंदुलकर को। और धीरे धीरे MRF का जब bat पॉपुलर होने लगा तब बहुत सारे बैट्समैन को MRF का bat दिया जाने लगा। सिर्फ वो पहले स्टिकर लगाते थे, लेकिन अब वो अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खुद खोल लिया है। पंजाब, जम्मू और कश्मीर, हरियाणा बेस्ड बहुत सारे ऐसे छोटे मोटे या फिर बड़े कंपनियां हैं जो कि bat मैन्युफैक्चर करते हैं और यहाँ से ही जॉब वर्क करवाते हैं रिबॉक, नाइक, पूमा जैसे बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल कंपनियां। क्योंकि हर वक्त ऐसा नहीं हो सकता है कि बाहर वो अपने फैसिलिटीज में bat को मैन्युफैक्चर करे और वो bat को इंडिया में सप्लाई करे खेलने के लिए या फिर खिलवाने के लिए। ये हो सकता है कि इंटरनेशनल प्लेयर्स को जो सब वो bat सप्लाई करते हैं वो डायरेक्ट अपने वहाँ से ही bat सप्लाई करे, लेकिन यहाँ पर जो डोमेस्टिक प्लेयर्स है उन लोगों के लिए अगर वो bat सप्लाई करना चाहे तो टैक्सेशन वगैरह और इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटीज के बहुत झंझट है और उसके साथ साथ एक नॉर्मल bat का दाम आसमान छूने लगेगा और उनके ब्रांड का पॉपुलैरिटी गिर सकता है। इसके लिए एक अच्छी प्राइस के साथ साथ इंडिया में bat बेचना उन लोगों को ज़रूरी हो गया था। इसके लिए रिबॉक, नाइक, पूमा जैसे बहुत बड़े बड़े ब्रांड या फिर एडिडास भी इन लोगों से ही बहुत बार जॉब वर्क करवा चुके हैं। मेनली मेरठ, जालंधर, श्रीनगर जैसा बहुत सारे सिटीज़ है जहाँ पर ये कंपनियां आराम से bat मैन्युफैक्चर करवा सकते हैं। कुछ इंटरनेशनल ब्रांड्स भी है जो कि बहुत अच्छे तरीके का bat बनाते हैं, जैसे कि GM, Gun and More, Kookaburra Sports, Spartan Sports और भी बहुत सारी कंपनियां। तो पहले स्टिकर और अपना कंपनियों का प्रमोशन के लिए ही bat में लगाते थे और अभी खुद अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी खोल लिया। तो दोस्तों Sports या cricket के बारे में आपको और क्या जानकारी चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा दोस्तों। मुझे इंतजार रहेगा दोस्तों आपके मीठे मीठे कमेंट का।